हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अप्टिमिस्टिक स्टेडीज, अप्टिमिस्टिक स्टेडीज में आप सभी का स्वागत हैं, आज हम अपनी 5 MCQs सिरीज में, आज हमारा डे 4 है और आज हम CG 36 पंचायती राज अधिनयम के बारे में MCQs देखने जा रहे हैं, ये जैसा कि हमने इंडिया GS तीन दिन देखा है, अब हम तीन दिन CG GS देखेंगे, चतिसगर GS देखेंगे, और ये जो आपका चतिसगर पंचायती राज अधिनयम के जो 5 MCQs हैं, ये आपके आगामी ADEO exam क्योंकि उसमें तो आपका पूरा एक portion है, एक subject है, जहाँ पे आपको पंचायती राज पढ़ना है, फिर उसके बाद आपके ABEO के syllabus में, जो कि CG PSC के द्वारा आयोजित है, उसमें भी आपको पंचायती राज पढ़ना है, साथ में अन्य जो भी comparative exam होते हैं, जैसे कि प्यून हो गया, और SI हो गया, हॉस्टल वॉर्डन हो गया, वहाँ पे clearly आपका mention निये कि GGS के अंतरगत, जो कि पूछा जाता ही है, सभी competitive exam में, I hope आपको clear हो गया होगा, कि ये portion हमारे लिए कहां पे लाभदायक है, तो चले फिर हम आज के session को स्टार्ट करते हैं, session स्टार्ट करने से पहले, यदि आप channel पे new हैं, तो channel को subscribe कर लीजिए, और bell notification को on रखें, जिससे ह जो भी video डाले, तो आप तक पहुँचती रहे, साथ में, session यदि आपको अच्छा लगे, तो जरूर लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक share भी जरूर कीजिएगा, तो चले फिर हम session को स्टार्ट करते हैं, हमारा first question है, who is responsible for the quorum in gram sabhah meeting, sir punch, panch, panchayat secretary, deputy sir punch, ग्राम सबा की बैटकों में, गणपूर्ती के लिए कौन उत्तरदाई होता है, sir punch, panch, panchayat sachiv, up sir punch, आपके options है, one and three, one and two, three and four, none of these, इन में से कोई नहीं, pause कर लीजिए और बताइए कि कौन सा, यहाँ पे correct answer होगा आपका, कि ग्राम सबा की बैटकों में, गणपूर्ती के के लिए उत्तरदाई कौन कौन होता है, तो गणपूर्ती के लिए उत्तरदाई होते है, sir punch और punch, यानि कि हम देखते है, one and two कौन से option में है हमारा, one and two मतलब option number b, यानि कि यहाँ पे हमारा correct answer क्या हुआ, option number b, अब आप ये वताएए, इसी प्रश्न को यदि इस तरीकी से प होता है, यदि पूछा गया, नहीं होता है, पूछा गया, तो आपका फिर क्या answer बन जाएगा, आपका answer बन जाएगा, उप सर, punch, clear है, समझ में आ रहा है आप लोगों को, क्या बोला गया है, और ये option में नहीं रहेगा, फिर ठीक है, ये वाला नहीं रहेगा, यहाँ पे क् की बैटकों में गनपूर्ती के लिए कौन उत्तरदाई नहीं होता है, तो कौन उत्तरदाई नहीं होता है, सर, punch, punch, इनमें से कोई नहीं या, उप सर, punch, तो कौन उत्तरदाई नहीं होता, और ये ही यदि पूछा गया, कौन उत्तरदाई होता है, तो बताइए कौन उत्तर जो कि ग्राम पर जो लोगतांत्रिक संगठन स्थापित किया गया है वह है ग्राम सभा, ग्राम समीती, ग्राम पंचायत इन में से कोई नहीं पहले ध्यान से कुश्शन को समझ आखिये, क्या बोला गया है, ग्रामीन स्वसाशन का जो न्यूनतम स्टर है, ग्राम सबहा है, ग्राम समीती है, ग्राम पनचायत है या इन में से कोई नहीं है. मैं यहाँ पे आपको correct answer बता देती हूँ, आप लोग pause करिए और लेकिन अपने से सोचिए होगा क्या, यहाँ पे देखिए पहले, लोग तांतरिक संगठन पूछा गया, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या बोला गया, कि gram star, यहाँ पे हम दो option में first जाएंगे, किस में किस में, ग्राम सभा में और ग्राम पंचायत में, कि ग्राम पंचायत होगा या ग्राम सभा होगा, तो यह बताओ, सभा मतलब, सभा हुआ, अब सभा में लोग आते हैं, ठीक है, ग्राम सभा में लोग आते हैं, वहाँ पे बैठक होती है, और ग्राम सभा के सदस से कौन होते हैं, ग लोगतंत्र संगठन में मतलब वहाँ पर क्या होता है वहाँ पर बोल वहाँ पर समानता होती है समानता का अधिकार लोगतंत्र मतलब क्या है समानता का अधिकार अभिविक्ती की आजादी अभिविक्ती की आजादी ठीक है तो यह सब चीजें आपको कहां पर मिलेगी तो यह कि important question आपके exam का थाबित हो सकता है कि स्वासाशन का new term star जो की gram है उसमें जो लोकतांत्रिक संगठन है वो कौन सा है तो लोकतांत्रिक संगठन क्या होता है ग्राम सभा होता है ग्राम पंचायत नहीं याद रखना है न कि ग्राम पंचायत अब next question में और देखिए यह हो गया फ स्थानिय स्वासाशन की सबसे छोटी इकाय है ग्राम पंचायत जनपत पंचायत जिला पंचायत या इन में से कोई ने बताइए सबसे पहली बात ध्यान क्या देना है छोटी इकाय पूछा गया अब छोटी इकाय कौन सी हो है तो छोटी इकाय होती है ग्राम पंचायत लेक clear है आप लोगों को फिर से ध्यान से सुनिए 36 गड़ में पंचायती राज विवस्था में निमनलकित में से कौन सी बुनियादी इकाई है बुनियादी इकाई पूछा गया ठीक है ग्राम पंचायत है जनपत पंचायत है जिला पंचायत है या ग्राम सभाई क्या पूछा गया है बुनियादी इकाई पूछा गया है बेसिक यूनिट आप से पूछा जा रहा है यहां पे बेसिक यूनिट वो भी कहा है तो चाथ गर्ड में पंचायती राज विवस्ता में तो कौन है बुनियादी इकाई कौन होता है कहाँ पे सब कुछ होता है, ग्राम सभा में होता है, तो बुनियादी अगेन यह important है, ठीक है, यहाँ पे मैं आप लोगों को एक ही जैसा question, एक ही जैसा answer क्यों लेकर क्या है, question अलग अलग है, लेकिन आपके options लग बग लग बग एक है, क्यों? क्योंकि इस तरीके के यदि प् नेक्स्ट है, वारशिक कारी योजना, हित ग्राहियों का चैन, वारशिक बजट लिखा, तता प्रसाशनिक प्रतिवेदन पर प्रस्ताव, ग्राम सभा पारित कर सकती है, यदि कर सकती है, यदि ग्राम सभा में गणपूर्ती उपस्तितों, ग्राम सभा में सरपंच उपस् इन में से कोई नहीं, बताईए, बताईए क्या होगा, क्या पूछा गया है, वार्सिक कारी योजना हित्गराहियों का चैन, वार्सिक बजट लेखा तथा प्रसाशनिक, प्रसाशनिक प्रतिवेधन पर प्रस्ताओं ग्रामसभा पारित कर सकती है, यदि ग्रामसभा में पूर्ती उपस्थित हो, ग्रामसभा में सरपंच उपस्थित हो, ग्रामसभा में उपसरपंच उपस्थित हो, इन में से कोई नहीं, तो ये जो कंडिशन होता है, यानि कि कौन सा कंडिशन, कि वार्सिक कारी योजना का प्रस्ताओं रखना, हित्गराहियों का चैन करना, यानि कि identification of beneficiaries, फिर उसके बाद वाशिक budget लेखा, ठीक है, और प्रसाशनिक प्रतिवेदन, तो ये सभी चीजें कब होती हैं, तो ये सभी चीजें तभी केवल संभव होती हैं, जब गणपूर्ती उपस्थित होती है, जब गणपूर्ती होती है, और ये चीजें कब नहीं होत है, ठीक है, यानि कि जिसे हम बोलते हैं, कि यदि गणपूर्ती की बाद होती है, कोरम, ठीक है, कोरम, कोरम कितना चाहिए रहता है, तो गणपूर्ती यदि नहीं है, तो ये चीजें नहीं होती है, ठीक है, ये चीजें नहीं होती है, और यदि गणपूर्ती होती है, तब और भी वीडियो देखने के लिए और भी MCQs सॉल्व करने के लिए तो चैनल को सब्स्वाइब करके रखिए साथ में बल नॉटिफिकेशन को अन रखिए जिससे हम जो भी वीडियो डाले तो आप तक पहुंचती रहें यदि सेशन अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक कीजेगा अपने फ्रेंड्स अपने ग्रूब्स जहां भी आप एड हैं जादा से जादा लोग तक शेर भी जरूर कीजेगा निक्स्ट सेशन में फिर हम मिलेंगे निक्स्ट सेशन तक लिए अप्टिमिस्टिक लर्निंग थैंक यू फर दे सेशन